जय राधे कृष्णा दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शिवराज सिंह। स्वागत है आपका अपने चैनल History with Singh में। दोस्तों आशा है आप लोग अच्छे से होंगे, बढ़िया अपना अपना काम कर रहे होंगे। आज के वीडियो में दोस्तों आप सुनेंगे श्रीमद् भागवत महापुराण का अड़तीस नंबर वीडियो सुनेंगे। भागवत कथा का अड़तीस नंबर वीडियो आप देखेंगे, सुनेंगे। तो देखिए भाई, अब क्वेश्चन जो प्रश्न करते हैं राजा परीक्षित हैं सुखदेव जी से कि आखिर क्यों जो है जो आचार्य बृहस्पति थे उन्होंने क्यों छोड़ दिया जो इंद्र का दरबार था, है ना, इंद्र के गुरु थे, क्यों उन्होंने अपना जो है इंद्र को त्याग दिया, इंद्र की जो सभा थी उसको त्याग दिए, देवताओं की जो सभा थी क्यों त्याग दिए, ये प्रश्न करते हैं राजा परीक्षित सुखदेव जी से, है ना। तो अब भाई बताते हैं सुखदेव जी क्यों उन्होंने छोड़ा है जो बृहस्पति हैं, जो गुरु थे देवताओं के। तो बताते हैं कि एक बार जो है जो भाई इंद्र को क्या है कि त्रिलोक के स्वामी अपना उसमें जो है एकदम कि फूले समाये बैठे थे, जश्न चल रहा था और देवता लोग सभी जितने भी आ, देवता हैं, सिद्धगण हैं, है ना, नागलोक के लोग हैं, यक्ष हैं, सभी बैठे थे दरबार में और सब उनका जय जयकार कर रहे थे। अब ये अपने में एकदम मस्त थे कि भाई इतना जो है गुणगान लोग कर रहे थे जो देवता लोग थे, और उसमें ये जो है फूले समाये बैठे थे। अब भाई उसी समय जो है इन ये बृहस्पति गुरु आते हैं, इनके जो गुरु हैं देवताओं के आते हैं। तो अब जो है इंद्र देखते हैं लेकिन उनको सम्मान नहीं देते हैं और जो है फिर अपने में मस्त रहते हैं, अपना चलता रहता है हंसी मजाक। अब भाई ये गुरु जब ये देखते हैं, तब बृहस्पति गुरु जब ये चीज़ देखते हैं कि मुझे सम्मान नहीं दे रहे हैं इंद्र और बाकी देवता, तो वो तुरंत जो है चुपचाप वापस दरबार से इंद्र की निकल जाते हैं। और गुरु समझ गए कि इस समय जो है ये अपने घमंड में, अपने जो प्राप्त है इसको ऐश्वर्य प्राप्त है, इसमें ये जो है मद में चूर हैं, इनसे बात करना व्यर्थ है। तो वहाँ से जो है बृहस्पति गुरु चुपचाप वहाँ से निकल जाते हैं। ठीक है। अब भाई जब कुछ देर बाद इंद्र को एहसास हुआ कि अरे ये तो गुरु के साथ जो है गलत हो गया, हम लोगों ने उनको सम्मान नहीं दिए, है ना, इससे उनका अपमान हुआ है। तब जो है इंद्र उनको अपने गुरु को लाने के लिए अपने जो दूत हैं उनको भेजते हैं। अब जब ये पता लगता है कि इंद्र ने भेजा है खोजने के लिए, लाने के लिए, बृहस्पति जब ये जानते हैं तो अपने वो, वो जो है योग बल से अपने आप को क्या कर लेते हैं, अदृश्य कर लेते हैं, है ना। अब जब आते हैं इनकी जो इंद्र के दूत हैं, देवता लोग आते हैं, खोजते कहीं पाते नहीं हैं, तब जो है अब ये जाते हैं इंद्र को बताते हैं कि भाई वहाँ तो है ही नहीं, हम लोगों ने हर जगह खोज लिया, कहीं पे बृहस्पति गुरु नहीं मिल रहे हैं। अच्छा, अब ये बात जो है दैत्यों को पता लगी कि उनके गुरु जो है अब इंद्र के साथ नहीं हैं। तब जो है शुक्राचार्य से जो दैत्यों के गुरु हैं उनसे दैत्य लोग आशीर्वाद लेते हैं और कहते हैं कि भाई अब मुझे आज्ञा दीजिए कि स्वर्ग पे चढ़ाई करें और देवताओं पर विजय प्राप्त करें। अब शुक्राचार्य ने अपना जो है आज्ञा दे दी कि ठीक है भाई तुम जाओ और विजय प्राप्त करो, आशीर्वाद देते हैं जो शुक्राचार्य हैं। अब भाई देवता लोग पूरे जो दैत्य लोग थे, पूरे सेना जो अपनी शक्तिशाली सेना जिसमें सभी हाथी घोड़े सब इत्यादि शामिल थे, पूरी ताकत से और अस्त्र शस्त्रों से लैस होकर के जो है चढ़ाई कर देते हैं, हमला बोल देते हैं। इंद्र की जो है स्वर्ग पे चढ़ाई करते हैं, जहाँ पे इंद्र का निवास था, इंद्र के लोक में, देवताओं के लोक में चढ़ाई कर देते हैं। अब भाई बुरी तरह जो है पराजित हो जाते हैं इंद्र आदि देवता। तो अब वहाँ से जो है वो निकल पड़ते हैं। भाई अब तो वहाँ पे स्वर्ग में इनका कब्जा हो गया दैत्यों का, तो वहाँ से वो निकल पड़े। अब जाते हैं ब्रह्मा की शरण में, हाथ जोड़े खड़े होते हैं कि भगवान ऐसे ऐसे हुआ है, दैत्यों ने कब्जा कर लिया है, अब क्या होगा हमारा। तब जो ब्रह्मा जी थे वो बताते हैं कि आप लोग जो है क्यों हारे हैं आपको पता है, इसलिए आपने हार, हार आप लोग हारे हैं कि आपने गुरु का जो है अपमान किया है। गुरु का क्या किया है? अपमान किया है। आपने गुरु का अपमान किया। और जो है, और उधर आप देखिए तो जो शुक्राचार्य हैं उनको जो है दैत्य लोग आदर सत्कार से हमेशा जो है पूज रहे हैं, और आप लोग अपने गुरु का अपमान कर रहे हो तो हारोगे नहीं, है ना। और देखिए अब देखिए कहते हैं आगे कि जिनकी सहायक गाय गुरु और भगवान होते हैं उन श्रेष्ठ मानव का कभी भी अमंगल नहीं हो सकता। तो जिनकी सहायक जो गाय है, जो गुरु हैं, भगवान हैं, ये तीनों लोग जिसके सहायक हैं उसका कभी अमंगल नहीं हो सकता, चाहे वो मानव है या देवता है, है ना। ऐसा ब्रह्मा जी कहते हैं।
अब तुम इंद्र जल्दी से त्वष्टा के पुत्र विश्वरूप के पास चले जाओ। त्वष्टा का कौन था और उसका पूरा मैंने पिछले वीडियो में आपको मैंने बता दिया है, है ना। पूरी जो दक्ष का आपने सृष्टि विस्तार किया है उसमें त्वष्टा भी थी, तो ये आपको पता, अगर पिछला वीडियो देखा है तो आपको मालूम होगा। तो अब देखिए, अब जो है तुम इंद्र, इंद्र को कहते हैं, अब तुम जल्दी जो है त्वष्टा के पुत्र विश्वरूप के पास चले जाओ। वह ब्राह्मण तपस्वी तथा आत्मज्ञानी है। यदि तुम उसके कर्म की कटुता को सह सकोगे तो तुम्हारे द्वारा सम्मानित होकर वह तुम्हारे सब कामनाएं पूर्ण कर देगा। ठीक है, तो ये विश्वरूप के पास जाने के लिए बोलते हैं ब्रह्मा। और विश्वरूप को जो है आप जाओ और गुरु उनको बनाओ। देखिए दोस्तों, जीवन, जीवन की हर, हर चरण में, हर चरण में आप पढ़ाई कर रहे हैं तभी गुरु आपकी आवश्यकता है। अगर आप पढ़ाई के दौरान गुरु आपके साथ नहीं रहेंगे तो आप पढ़ेंगे कैसे, आपको नॉलेज कैसे होगी, आप अंधेरे में भटक जाएंगे। आप आगे के जीवन में आप बिजनेस करते हैं या जो भी कार्य करते हैं उसमें भी एक गुरु जरूर बनाइए, एक गुरु जरूर बनाइए, एक दो चार जितना बना सकते हैं आपको लगता है, गुरु को जरूर रखिए। देखिए, जब आपको बिजनेस में भी एक एक से जो महान लोग हैं उनके आप अगर प्रत्यक्ष नहीं मिल सकते हैं तो उनकी कोटेशन है, उनकी लाइफ है, आप पढ़िए उसको, है ना। जैसे आप अब आपकी पढ़ाई कंप्लीट हो गई, आप बिजनेस या व्यापार करने जा रहे हैं या अपना खुद का काम करने, जो भी आप टारगेट आपने तय किया है, तो अब मान लीजिए बिजनेस आप करने जा रहे हैं, तो अब आप जो बिजनेस के महारथी हैं उनको अपना गुरु मान लीजिए। अब आप समझिए कि एकलव्य ने, द्रोणाचार्य ने एकलव्य को डायरेक्ट शिक्षा तो नहीं दी थी, लेकिन एकलव्य ने क्या किया था कि द्रोणाचार्य को अपना गुरु मान लिया था, है ना। तो ज़रूरी नहीं है कि जो बड़े-बड़े दिग्गज हैं वो आपके गुरु बने या वो आपसे प्रत्यक्ष मिले, लेकिन आप जब उनको गुरु मानेंगे तो उनके जो उनका जीवन रहा है, है ना, उनके जीवन से आप सीखिए कैसे इन्होंने आगे बढ़े हैं, कैसे मुश्किलों का सामना किए हैं, है ना। उनके वाक्य ही आपके लिए ज्ञान है, आपका जो है रास्ता आपको दिखाएंगे ना। उनके जो वाक्य हैं, बड़े गुरु के वाक्य ही तो होते हैं जो कि बताते हैं कि आप इस तरह काम करें, इस, इस तरह चलिए। तो उनके जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं उनके आप इंटरव्यू देखिए, उन्होंने कैसे काम किया है, कैसे आगे बढ़े हैं।
है ना, कैसे जो है अपने बिजनेस को बढ़ाया है, कैसे ऊंचाइयों पे गए हैं, कितना उनको जो है परेशानियों का सामना करना पड़ा है। तो जब उनके जीवन को आप देखेंगे तब आपको कई सारी चीज़ें मिलेंगी जो कि आप अब भाई वो आपने सीख लिया है तो आपके जीवन में वो कष्ट नहीं आने वाले हैं, क्योंकि आप पहले से तैयार हैं। अब आपने अपने आप को उसके लिए तैयार रखा है तो आप उसको कष्ट को सहेंगे नहीं, है ना। बिजनेस है, अब देखिए अगला चरण जब आप आप इससे भी खाली होंगे, सत्तर अस्सी साल के होंगे कि अब भाई दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है, या साठ के बाद आप रिटायर हो गए, तब फिर क्या करेंगे? फिर भी आपको गुरु की आवश्यकता है, ठीक। अगर गुरु आप नहीं बनाएंगे तो आपको आगे की गति कैसे होगी, आपको कैसे जो है परलोक, अच्छे परलोक की प्राप्ति कैसे होगी, कैसे आप वैकुंठ लोक में जाएंगे, है ना। तो उसके लिए भी तो एक अच्छे गुरु को, अच्छे गुरु, ऐसा नहीं है कि कोई ये जो चालू टापर गुरु हैं ऐसा गुरु को मत बनाइएगा, नहीं वो अपना तो डूबे हैं ही, आपको भी खींच के डुबो देंगे। एक अच्छे गुरु को जो आपका दिमाग, आपका दिल आपको कहे कि हाँ भाई, अपनी बुद्धि की कसौटी पे, आप लोग पढ़े लिखे लोग हैं, अपनी बुद्धि की कसौटी से आप कसें, देखें, उनको जो है चेक करें कि भाई ये सही है या नहीं है। ऐसा अंधभक्ति में मत जाइएगा कि सब लोग उनके अब उनको गुरु बनाए तो आप भी बना लीजिए, ऐसा मत करिएगा। जब आप अपनी बुद्धि की कसौटी से कस लीजिएगा, जब आपको लगे कि हाँ ये गुरु बनाने लायक हैं, तभी बनाइएगा, है ना। स्वामी विवेकानंद ने कहा है ना कि पहले कोई बात अगर कोई कुछ लोग कहते हैं तो डायरेक्ट अपने दिल में मत उतारिए, पहले उसको दिमाग पे उसको घिसिए, जब सही लगे तब अंदर उतारिए, ठीक है। तो ये चीज़ का ध्यान रखिए। तो जीवन के हर चरण में अगर आपके साथ गुरु हैं, आपके गुरु का आशीर्वाद है, तब जो है आपको मुश्किलों का सामना, हर जो आपके पास मुश्किल आएगी वहाँ पे गुरु आपकी रक्षा करेंगे, मार्गदर्शन करेंगे, है ना, सुझाव देंगे कैसे आपको आगे बढ़ते जाना है। तो इसलिए जो है गुरु का हर हमेशा महत्व रहता है, है ना। अब देखिए, तो अब यहाँ पे इंद्र आदि देवता क्यों हारे हैं? आपने देखा कि दैत्य दैत्यों के पास उनके गुरुदेव हैं, उनका आशीर्वाद उनके साथ है, लेकिन यहाँ देवताओं के पास गुरु ही नहीं थे, इसलिए जो है दैत्यों से देवता लोग हार गए, ठीक। तो ये महिमा है गुरु की। तो भाई अब देखिए, अब ये जो इंद्र हैं विश्वरूप के पास जाते हैं, गुरु बनाते हैं उनको, और इंद्र ने कहा कि अब हम लोग अब हम लोग क्या करें कि जो है अपने जो दैत्य हैं उनको हरा करके हम लोग विजय प्राप्त करें उन पे। तब देखिए परम समर्थ विश्वरूप ने शुक्राचार्य की विद्या बल से सुरक्षित होने पर भी दैत्यों की राजलक्ष्मी उनसे अपनी वैष्णवी ज्ञान के असर से जो है छीन कर इंद्र को दे डाली। ठीक है, तो अपने ज्ञान से जो लक्ष्मी, जो राजलक्ष्मी दैत्यों के कब्जे में थी उसको छीन लेते हैं अपने वैष्णव ज्ञान से। कौन? विश्वरूप, है ना। अब देखिए गुरु मिल गए हैं देवताओं को, अब जो है इनके पास मार्गदर्शन, पावर सारी चीज़ें आ गई हैं, है ना। जिस नारायण कवच रूपणी ज्ञान के बल से इंद्र ने दैत्यों की सेना जीती, वह इंद्र को उदार बुद्धि विश्वरूप ने ही बताई थी। तो अब देखिए इंद्र ने जो है, अब वही इंद्र हैं, वही देवता हैं, लेकिन अब जो है बड़ी उस बड़ी सेना का सामना करते हैं और दैत्यों को हराते हैं, दैत्य लोग भाग जाते हैं, जो है बुरी तरह से पराजित करते हैं दैत्यों को इंद्र। अब क्या हो गया भाई ये बताइए, अभी वही देवता वही इंद्र हारे हैं, अब फिर ये इंद्र और वही देवता कैसे जीत गए? उतनी ही बड़ी सेना थी, उसको कैसे हरा दिए? तो अब देखिए क्या हो गया कि अब जो है इंद्र के पास एक अच्छे गुरु हैं, एक जो बेस्ट टीचर होता है ना, कहते हैं ना, तो वो उनके साथ हैं। ऐसा कोई फालतू वाला गुरु नहीं थे, एक योग्य टीचर थे, एक योग्य गुरु थे उनके साथ। तो उनके मार्गदर्शन में जो है देखिए क्या कहते हैं, तो उनके मार्गदर्शन में विजय प्राप्त करते हैं। तो इन्होंने जो है नारायण कवच को बताया, इंद्र को नारायण कवच के बारे में बताया। तो जब उस नारायण कवच की वजह से इंद्र ने ये दैत्यों की भारी जो सेना थी उस पर विजय प्राप्त की, है ना। और देखिए, और ये नारायण कवच किसने बताया? ये इनके गुरु ने, जो विश्व रूप थे, उन्होंने नारायण कवच के बारे में इंद्र को बताया। अब जिसके कारण नारायण कवच के द्वारा जो ज्ञान प्राप्त हुआ, उसके द्वारा ये जो है दैत्यों को हरा देते हैं और दैत्य भाग जाते हैं। अब जो है इंद्र का कब्जा हो जाता है अपने राज्य पे, और लाज जो दैत्यों ने कब्जा कर रखा था अब उनका फिर से अधिकार हो गया इंद्र का, इंद्र आदि देवताओं का अपने लोक पर। अब देखिए परीक्षित पूछते हैं भाई सुखदेव जी से, भाई ये तो कहानी समझ में आ गई, लेकिन ये नारायण कवच क्या है, इसके बारे में आप बताइए। ये नारायण कवच कैसा, क्या चीज़ है कि भाई जिसको इंद्र ने प्राप्त कर लिया और जो है उसके दम पर आ, वही उतनी भारी और ताकतवर सेना को जो है भाग खड़ी हुई। इसके बारे में, नारायण कवच के बारे में आप बताइए हमें। पर, राजा परीक्षित कहते हैं, जो परीक्षित थे सुखदेव जी से, ठीक है, जिससे इंद्र ने इतनी बड़ी सेना को भाई हराया है। सुखदेव कहते हैं आइए आपको हम बताते हैं कि विश्वरूप ने नारायण कवच के बारे में इंद्र को क्या उपदेश दिया था। नारायण कवच के बारे में क्या उपदेश दिए हैं वो सुखदेव जी बताने जा रहे हैं कि विश्वरूप ने इंद्र को कौन सा उपदेश दिया है नारायण कवच के बारे में। तो कहते हैं हे इंद्र, जब कभी किसी प्रकार का कष्ट हो, ध्यान दीजिएगा, अब ये थोड़ा सा उस कवच के बारे में जानकारी दे रहे हैं तो ध्यान से सुनिएगा कि क्या है, क्या चीज़ है नारायण नारायण कवच। ध्यान से सुनिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। अगर नहीं समझ में आएगा तो एक बार दो बार वीडियो उसको देखिएगा तो आप अच्छे से समझ जाएंगे कि नारायण कवच क्या है और इसकी क्या महिमा है। तो देखिए है इसमें कहते हैं हे इंद्र, विश्वरूप कहते हैं इंद्र से, हे इंद्र जब कभी किसी प्रकार का कष्ट हो, जब, ध्यान दीजिए, जब कभी किसी प्रकार का कष्ट हो, आप ये आप देवता देवताओं का नहीं मानवों पे भी लागू होता है, है ना। तो जब कभी किसी प्रकार का कष्ट हो तो अपने शरीर पर नारायण कवच धारण कर लें, है ना। नारायण कवच धारण कर लेने से देखिए कभी कोई कष्ट आया है वो भी दूर हो जाएगा। अगर लक्ष्मी नहीं है आपके घर में, नहीं आ रही है तो वो भी दूर जो है लक्ष्मी आएंगी, है ना। और उनकी जो बड़ी बहन है जो दरिद्रता लाती है वो भी चली जाएंगी नारायण का नाम लेते हैं, है ना। नारायण और जो कवच आप धारण करते हैं तो साधना करने वाले का यह कर्तव्य है कि पहले हाथ पैर धोकर आचमन। अब देखिए नारायण कवच को आप करने जा रहे हैं तो कैसे धारण करेंगे उसके बारे में बता रहे हैं। कह रहे हैं कि जो भी सा, साधना करने वाला व्यक्ति है, जो भी प्राणी है, तो करने वाले का यह कर्तव्य है कि पहले हाथ पैर धो ले, हाथ पैर को धो ले, धोकर आचमन करे। आचमन जैसे आप देखिए कि आपके यहाँ जो पंडित जी लोग पूजा कराते होंगे, है ना, तो क्या कराते हैं, वो आचमन देते हैं, दाहिने हाथ से आप लेते हैं गंगा जल आपको देते हैं आचमन करने के लिए। तो वही चीज़ यहाँ पे बताया गया है कि हाथ पैर धो करके आचमन करें और भाई हाथ पैर या शुद्ध आप पूरा अच्छे से नहा लें, नहा करके और फिर आप आचमन करें। उसके बाद देखिए, तब कुशा की पवित्री दोनों अनामिकाओं में पहनकर फिर क्या करें, कुशा की क्या होती है पवित्री, कुशा की बनी हुई आप देखते हैं ऐसे जो है बनती है, उसको आप अंगूठी की तरह ऐसे पहन सकते हैं। तो दोनों अनिकाओं अनामिकाओं ये जो उंगलियां हैं इसमें पहनना है, ठीक है। और उत्तर दिशा की ओर मुंह करके, उत्तर दिशा की तरफ मुंह करना है आपको, मुंह करके बैठें और वाणी को संयमित करके, है ना, वाणी को आप संयमित करें करके पवित्रता के साथ अष्टाक्षर, पवित्रता के साथ अष्टाक्षर, अष्टाक्षर क्या है, आठ अक्षर क्या हैं वो देखिए, ओम नमो नारायण, ये आठ अक्षर हो गए अष्टाक्षर। और द्वादशाक्षर मंत्रों, द्वादशा अक्षर क्या है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, है ना, ये हो गया आपका द्वादशाक्षर हो गया, ठीक है। द्वारा अंगन्यास और करन्यास करें। अंगन्यास और करन्यास मतलब आप उंगलियों को ऐसे जो है, इसके लिए आप टाइप कर देना, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो पड़े हैं, करना कैसे अंगन्यास कैसे किया जाता है, करन्यास कैसे किया जाता है, इसके लिए बहुत सारे वीडियो पड़े हैं, आप जो है सर्च करके आप देख लेना, है ना, उसकी पूरी विधि आपको मिल जाएगी। उसके बाद देखिए, पहले ओम नमो नारायणा इस आठ अच्छा इस आस आठ अष्टाक्षर मंत्र द्वारा ओमकार आदि आठ अक्षरों का चरण जानु, उस पेट, हृदय, सीना, मुंह तथा सिर में न्यास किया जा सकता है। तो उसमें आगे की जब आप ये देखेंगे वीडियो कर अंगन्यास करन्यास, तो उसमें बताएंगे कि कैसे शरीर को टच कहाँ पे, अब जैसे पेट को टच करना है आपको, शिखा को टच करना है, कैसे करना है, और फिर उसके बाद क्या करना है, वो सब आपको वहीं पे मिल जाएगा वीडियो में, है ना। तो आप देख लीजिएगा, समझ जाएंगे आप। अब इसके बाद देखिए, इसके बाद द्वादशाक्षर मंत्र के ओंकार आदि बारह अक्षरों का क्रमशः अंगुलियों तथा अंगूठों के पारों में न्यास करना चाहिए। वो अंगुलियों के बारे में मैं आपको बताया कि वो आपने वीडियो देख लेंगे, वो न्यास वाला, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, इसके बाद ओम विष्णवे नमः, फिर क्या करना है, ओम विष्णवे नमः इस मंत्र के ओमकार को हृदय में, है ना, हृदय में वी को मस्तक में, वी को मस्तक में, श को भवों के बीच में, ण को शिखा में, है ना, वे को नेत्रों में, आंखों में, वे को, तथा न को सब संधियों में स्थित करें। इसी क्रम से म को अस्त्र रूप में चिंतन करते हुए स्वयं मंत्र स्वरूप को जो है आप जाएं, तब फडंत विसर्ग के साथ अर्थात मम अस्त्र फट ऐसा कहकर दिगंभ का विधान करें। ठीक है। इसके बाद अपने ध्येय अर्थात षट शक्ति संपन्न परमात्मा का ध्यान करें और तेज अपने जो ज्ञान तेज तथा तप स्वरूप इस मंत्र को आप जपें। देखिए ये थोड़ा सा कठिन आपको लग सकता है, तो आप लोग करोगे क्या कि एक जो सिद्ध पुरुष हैं उनके पास आप जाइएगा और इसकी जो विधि है, एक तो आप वीडियो देख लीजिएगा, यूट्यूब पे बहुत सारे हैं इसके लिए, जो विन्यास के लिए है, है ना, न्यास के लिए जो है, तो आप वीडियो देख लीजिएगा, आप समझ जाएंगे। थोड़ा सा ये मंत्र है तो कोई सिद्ध पुरुष हैं उनके पास जाइएगा, इस मंत्र के बारे में और अच्छे से समझ लीजिएगा, क्योंकि प्रैक्टिस की चीज़ है ना, तो आप अगर गलती करेंगे तो उसका जो है फ़ायदा आपको नहीं होगा। तो आप सिद्ध पुरुष जो होंगे आपके आसपास उनसे मिलिएगा और इस मंत्र के बारे में अच्छे से वहाँ पे प्रैक्टिस कर लीजिएगा, है ना। फिर आप अपना जो है ध्यान करते रहिएगा, इस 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 चीज़ का प्रैक्टिस आप करते रहिएगा, ठीक। और देखिए, मत्स्य मूर्ति भगवान जल में जल जंतु रूपी वरुण पासों से मेरी रक्षा करें। स्थल पर वटु वामन रूप धारण करने वाले हरि अपनी माया शक्ति से मेरी रक्षा करें। अब देखिए यहाँ पे जो जल में है देवता वो हमारी रक्षा करें, जो धरती पे हैं वो हमारे जो वामन अवतार भगवान ने लिया है वो हमारी रक्षा करें। आकाश में विश्व रूपधारी त्रिविक्रम भगवान मेरी रक्षा करें, है ना। तो जो आकाश में है देवता वो हमारी रक्षा करें। तो देखिए किले, जंगल, युद्ध स्थल आदि में नृसिंह भगवान मेरी रक्षा करें। जो देखिए जो हिरण्यकशिपु है ना आदि दैत्य पतियों के शत्रु हैं, और जिनकी घनघोर अट्ठास से समस्त दिशाएँ गूंज उठी थी तथा गर्भवती दैत्य वधुओं के गर्भ गिर गए थे। इतना खतरनाक उन्होंने हंसा था। आपने नरसिंह जो अवतार भगवान ने लिया था, जिन्होंने अपने दाढ़ों पर पृथ्वी को धारण किया, वे यज्ञ मूर्ति वराह भगवान के मार्ग में मुझे बचाएँ। इसी तरह पर्वत के शिखरों पर पशु परशु परशुराम जी तथा विदे जो है विदेश में लक्ष्मण जी के सहित भरत अग्रज भगवान रामचंद्र मेरी रक्षा करें, है ना। और भगवान नारायण उग्र धर्मों तथा प्रमाद से, नर भगवान गर्व से, योगेश्वर दत्तात्रेय जी कुयोग से तथा गुणाधिपति कपिल मुनि सब प्रकार के कर्म बंधनों से मेरी रक्षा करें। ध्यान से सुनिएगा, बहुत महत्वपूर्ण चीज है। सनत कुमार कामदेव से मार्ग में चलते समय देवताओं की अवहेलना के अपराध में हयग्रीव भगवान तथा देवर्षि नारद की पूजा में अचानक हुए अपराधों से हम सभी नरकों से कच्छप भगवान मेरी रक्षा करें, है ना। तो जो अवतार लिए हैं, देखिए एक तरफ से एक तरफ, अब उनकी जो है और किन किन स्थानों पे कहना है वो जो है बता रहे हैं, है ना। और देखिए कुपथ्य से भगवान परम जितेंद्रिय ऋषभ देव सुख दुख आदि के द्वंद्वों से यज्ञ भगवान लोकापवाद से और बलभद्र मनुष्य द्वारा प्राप्त कष्टों से तथा शेष भगवान अत्यंत क्रोधी सर्पों से मुझे बचाएँ, है ना। अज्ञान से भगवान व्यासदेव, पाखंड तथा प्रमाद से बुद्धदेव और धर्म रक्षार्थ अवतार लेने वाले कली काल के सब दोषों से मुझे जो है बचाएँ। और देखिए सुबह सूर्योदय हो, होते समय केशव भगवान अपनी गदा से मेरी रक्षा करें। सूर्योदय के बाद वेणुधर गोविंद, पूर्वाह के समय चक्रपाणि विष्णु भगवान, है ना। और दोपहर में उग्र धनुर्धारी मधुसूदन, शाम में को ब्रह्मादि त्रिमूर्ति धारण करने वाले माधव, प्रदोष काल में हृषीकेश, आधी रात को अपना रात्रि काल में भगवान पद्मनाभ, रात्रि के पिछले पहर में वत्सलांछन हरि, उषा काल में खड खड़गधारी जनार्दन भगवान, प्रातः काल दामोदर तथा सब संध्याओं में काल मूर्ति विश्वेश्वर मेरी रक्षा करें। देखिए सभी देवताओं का आवाहन किया जा रहा है इसमें। जब जिस ऋतु में है, जब जिस समय है, रात्रि है, दिन है, सुबह है, शाम है, तो अलग अलग आप देख रहे हैं देवताओं का भगवान का नाम लिया जा रहा है कि हमारी रक्षा करें। ठीक है, अब देखिए, हेत सुदर्शन, तुम्हारा आकार चक्र की तरह है, तुम्हारी नेमी प्रलय काल की अग्नि की भांति अत्यंत जो है तीक्ष्ण है। तुम भगवान के संकेत से सदा सब ओर घुमा करते हो। जैसे वायु की सहायता से धधकती हुई अग्नि सूखी घास को जला डालती है, वैसे ही तुम हमारे शत्रुओं का समूह भस्म कर डालो। हे गदे, तेरे शरीर की चिंगारियों का स्पर्श व्रज की तरह होता है। तू भगवान अजीत को प्रिय है और मैं भी तू उस उन्हीं नारायण का सेवक हूँ। अतएव तू कुष्मांड, विनायक, यक्ष, राक्षस, भूत ग्रहों को चूर कर दे। तू मेरे शत्रुओं को कुचल दे। ठीक। हे शंख श्रेष्ठ, तुम भगवान के फूकने से भयंकर शब्द करते हो, सो तुम मेरे शत्रुओं के हृदय को कपाते हुए यातुधान प्रथम प्रेत, मातृका, पिशाच और विपग्रह है ना, जो ब्रह्म राक्षस होते हैं आदि घोर दर्शन जीवों को मार भगाओ। अब जो भी हैं भूत प्रेत आदि ब्रह्म राक्षस सबको जो है मार भगाओ, है ना, भगवान विष्णु मार भगाओ इनको। और देखिए, हे तेज धार वाले तलवार श्रेष्ठ, तुम भगवान के द्वारा प्रेरित होकर मेरे शत्रुओं को काट डालो, उन्हें छिन्न भिन्न कर दो। हे सतचंद्र ढाल, तुम उग्र दृष्टि वाले मेरे पापी शत्रुओं के नेत्र बंद कर दो और या एकदम से इनको खत्म कर दो। सूर्य इत्यादि जो ग्रह हैं, उल्कापात आदि केतु, मनुष्य, सांप, दाढ़ों वाले जीव, भूत प्रेत और पापी प्राणियों के द्वारा हमको जो भय प्राप्त हो, हमारे कल्याण मार्ग के प्रतिबंधक, ये सब दोष भगवान के नाम रूप तथा आयुधों का कीर्तन करने से तत्काल जो है नष्ट हो जाएं। बृहदंतर आदि अनेक समा सामवेदी स्रोतों से स्तुति योग्य वेद मूर्ति गरुण जी तथा अपने नामोच्चारण के प्रभाव में विष्वक्सेन भगवान सब आपत्तियों से हमारी रक्षा करें। ठीक।
भगवान के नाम, रूप, आयुध तथा उनके श्रेष्ठ पार्षदगण हमारी बुद्धि, इंद्रिय, मन तथा प्राणों को सब आपत्तियों से बचाएं। और एक आत्मा को ही सर्वोत्तम भावना करने वालों की दृष्टि से विकल्प शून्य होने पर भी भगवान अपनी माया द्वारा भूषण आयुध का नाम रूप की अपनी विभिन्न शक्तियों को धारण करते हैं। यह सत्य और हर जगह तथा सर्वव्यापक भगवान हरि अपने सब रूपों में सर्वदा सर्वत्र मेरी रक्षा किया करें। जो हर जगह भगवान विद्यमान है वो हमारी रक्षा करें, भगवान विष्णु हमारी रक्षा करें। ध्यान दीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण चीज है। अपने भयंकर हंसी से सब लोगों के भय दूर करने तथा अपने तेज तेज से सबके तेज को ग्रस लेने वाले निसृंग है ना, जो जो आधा शरीर आपने देखा कि मानव का आधा जो सिर था शेर का, जो अवतार भगवान ने लिया है, उन, उन्हीं को बता रहे हैं कि नृसिंह भगवान दिश विदिशा नीचे ऊपर तथा बाहर भीतर सब तरफ हमारी रक्षा करते रहें। ठीक। हे इंद्र, मैंने तुमको नारायण कवच बतला दिया। ठीक है, तो अब विश्वरूप ने क्या कहा इंद्र से कि भाई इंद्र, अब ये जो आपने अभी सुना, ठीक है, यही नारायण कवच था। तो इसको आप जो है एक बार, दो बार, तीन बार इसको आप अच्छे से सुनिए, समझिए, है ना। जिसके सहारे तुम अनायास सब दैत्य यूथपतियों को जीत लोगे। यह कवच धारण करने वाला प्राणी जिस जिस किसी को अपने नेत्र से निहारता अथवा पैर से छूता है, वह भी तुरंत निर्भय हो जाता है। इसकी महिमा समझिए, यह कवच धारण करने वाला प्राणी, समझ रहे हैं, जिस किसी को अपना नेत्र से निहारता अथवा पैर से छू देता है वह भी तुरंत निर्भय हो जाता है। तो ये जो आपकी, आपका मंत्र है, जो ये चीज़ें हैं, जब आप इसको बोलते हैं, इसको धारण करते हैं, तो यही होता है नारायण कवचधारी। और जो इस नारायण कवचधारी है उसको कभी धन की कमी नहीं होगी, है ना। कोई अगर कष्ट है, आप जो है नारायण कवचधारी हैं तो कष्ट खत्म हो जाएगा।
है ना। और अगर आपके संपर्क में कोई, जैसे देखिए कि आप नारायण कवचधारी हैं, आप जो है किसी को देखेंगे या पैर से छू दे देंगे तो वो भी उसके जो कष्ट होंगे वो ख़त्म होंगे, वो भी निर्भय हो जाएगा, डर रहित हो जाएगा, है ना। यह विद्या धारण करने वाले पुरुष को राजा, चोर, ग्रह आदि तथा व्याघ्र जो शेरबाग हैं आदि किसी से भी कोई भय नहीं रहता। अब देखिए, जो ये इसको धारण कर लिया नारायण कवच को, उसको किसी का डर नहीं है, किसी जीव जंतु से उसको डर नहीं है, है ना। हे देवराज, कौशिक गोत्री एक ब्राह्मण ने पूर्व काल में इस विद्या को धारण कर, अब देखिए बता रहे हैं कि एक जो ब्राह्मण है देवराज को बता रहे हैं कि हे देवराज, वही इंद्र का दूसरा नाम देवराज है, तो हे इंद्र, कौशिक गोत्री एक ब्राह्मण ने पूर्व काल में इस विद्या को धारण कर योग धारण से भूमि में अपना शरीर त्याग दी किया था। तो भाई इसने, एक ब्राह्मण था, उसने योग, ये जो नारायण कवच था इसको धारण किया था और योग धारण से भूमि में अपना शरीर इसने त्याग दिया था ब्राह्मण ने। जिस जगह ब्राह्मण ने शरीर त्यागा था उसके ऊपर से होकर एक दिन चित्ररथ गंधर्व अपनी स्त्रियों के साथ विमान पर विमान पर बैठकर निकला था। ठीक है, जहाँ पे ब्राह्मण ने अपना प्राण त्याग किया था, वहाँ पहुँचते ही वह विमान समेत नीचे सिर किए हुए आकाश से पृथ्वी पर आ गिरा, है ना। तब वालखिल्य आदि मुनीश्वरों के कहने से उसने उस ब्राह्मण की अस्थियों को ले जाकर पूर्व वाहिनी सरस्वती नदी में जो है क्या किया, बहाया और फिर मतलब अपना भी उसमें स्नान किया और चकित आश्चर्य से भरा हुआ वो अपने लोक में चला गया, जो गंधर्व था। ठीक, तो भाई अब जो है सुखदेव जी बोलते हैं परीक्षित से, जो कोई भी व्यक्ति इस नारायण कवच को यथा समय सुनता तथा साद जो है सादर धारण करता है, जो क्या कर रहे हैं कि जो इस कवच को सही समय पर सुनता है और उसे धारण करता है, उसे सब प्राणी नमस्कार करते हैं और यह सब भयों से मुक्त हो जाता है। और क्या होता है, वह सब जो उसको डर लगता है जो किसी चीज़ से, वो अब उसको किसी चीज़ से डर नहीं लगेगा, वो बिल्कुल पूरी तरह भयमुक्त हो जाएगा जो नारायण कवचधारी है।
ठीक, विश्व रूप से यह विद्या प्राप्त कर इंद्र ने युद्ध में दैत्यों को परास्त करके जो त्रिलोक के राज्य लक्ष्मी को प्राप्त कर लिया। तो यही ये जो नारायण कवच है जो आपने अभी जाना इसके बारे में, अगर कोई मानव भी अगर इसको हासिल कर ले जो ये चीज़ें हैं तो उसको भी उसके सारे कष्ट खत्म हो जाएंगे, धन की कोई कमी नहीं रहेगी और जिसको वो देखेगा छुएगा वो भी निर्भय हो जाएगा, है ना, उसको भी डर उसका ख़त्म हो जाएगा, ऐसा लिखा है इस पे। तो यही चीज़ नारायण कवच जो है इंद्र प्राप्त करके दैत्यों पर विजय प्राप्त करते हैं, है ना। वही इंद्र जो हार के भागे थे, वही इंद्र नारायण कवच जब प्राप्त कर लिए तो दैत्यों पे विजय प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो बस दोस्तों ये वीडियो इसी पे समाप्त करेंगे क्योंकि इससे ज़्यादा आपका वीडियो बड़ा होगा, अब ऊब जाएंगे। तो बस ये वीडियो दोस्तों इसी पे समाप्त करेंगे। अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो आपने देखा इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय राधे कृष्णा दोस्तों।